हे गाइस, स्वागत करता हूँ आपका आप ही के अपने YouTube channel investing virus में। गाइस आज हम लोग analysis देखेंगे media matrix worldwide का। गाइस अगर आपने इस स्टॉक में invest कर रखा है या करने की सोच रहे हो तो इस video को पूरा अंत तक देखना, आपको पता चल जाएगा कि आपको इस स्टॉक में क्या करना चाहिए। गाइस कंपनी का हम लोग ग्रोथ, बैलेंस शीट, फ्यूचर सारा चीज़ देखेंगे, पास रिटर्न सारा चीज़ हम लोग analysis करेंगे, तो इस video को पूरा अंत तक देखना। और गाइस अगर आपने अब तक इस Channel को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Channel को Subscribe कर देना और इस video को लाइक कर देना। चलिए analysis शुरू करते हैं। गाइस कंपनी करती क्या है ये देखें तो media matrix worldwide limited is a leading next generation technology and service provider in the value added service covering mobile and digital landscape. Guys media matrix जो है small cap high risk company है, आर ओ ई एफ डी से ज़्यादा जनरेट करती है, कंपनी डिविडेंड नहीं देती है, एंट्री पॉइंट अच्छा है, लेकिन कंपनी ए एस एम लिस्ट में इसमें जो है ऑपरेटर प्राइस को मैनिपुलेट करते हैं, पंप एंड डंप चलता है इस स्टॉक में। गाइस कंपनी का मार्केट कैप देखें तो 990 करोड़ का है, करंट प्राइस अभी आठ रुपये चल रहा है। स्टॉक भी देखिए गाइस 811 का है। आर ओ सी देखें तो 4.13% है, आर ओ ई देखें तो 0.83% है, फेस वैल्यू वन है, जो कि इन्वेस्टमेंट करने के लायक नहीं है। गाइस कंपनी का सेल्स देखें तो हर साल इंक्रीज हो रहा है, बीच में घटा था, कंपनी का एक्सपेंस भी इंक्रीज हो रहा है, लेकिन कंपनी का नेट प्रॉफिट देखें तो वो घटा है। गाइस कंपनी का प्रो एंड कॉन्स देखें तो प्रो नहीं है, सिर्फ कॉन्स है। Stock is trading at 4.46 times its book value. Company profit generate कर रही है लेकिन डिविडेंड पे नहीं कर रही है, और तीन साल में कंपनी ने 5.35% का आर ओ ई जनरेट किया है। गाइस कंपाउंड सेल्स ग्रोथ तीन साल का देखें तो माइनस छब्बीस परसेंट है, कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ तीन साल का देखें तो माइनस छत्तीस परसेंट है। स्टॉक प्राइस सी जी आर तीन साल का देखें तो सत्ताईस परसेंट है, और रिटर्न ऑन इक्विटी तीन साल का देखें तो सिर्फ पाँच परसेंट है, जो कि बहुत ही बेकार है। इस कंपनी का इनकम स्टेटमेंट देखें तो lower than industry revenue growth, decreasing market share, lower than industry net income. Company का टोटल रेवेन्यू देखें तो डिक्रीज हुआ है, कंपनी का ईबिटा भी गिरा है और कंपनी का ईपीएस भी पूरा जीरो हो गया है। गाइस कंपनी का बैलेंस शीट देखें तो कंपनी के पास टोटल एसेट 282 करोड़ का है, लेकिन कंपनी के पास टोटल लायबिलिटी 198 करोड़ है। गाइस कंपनी का कैश फ्लो स्टेटमेंट देखें तो नेट कैश सिर्फ 10 करोड़ है, लेकिन फ्री कैश फ्लो माइनस में है, माइनस 137 करोड़। गाइस कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग देखें तो प्रमोटर के पास 60.72% है, जिसमें कि ऑलमोस्ट 3% गिरवी है, और म्यूचुअल फंड डीआईज और एफआईज किसी की होल्डिंग नहीं है। रिटेल्स एंड अदर की होल्डिंग 39.28% है। इस कंपनी का एक साल का रिटर्न देखें तो 15.65% है। गाइस कंपनी का पाँच साल का रिटर्न देखें तो 23.51% है, और बीच में इसका प्राइस बीस रुपये भी गया था, फिर बाद में ये डंप करके वापस से आठ रुपये ला दिया गया। गाइस ये था media matrix worldwide का analysis. गाइस मुझे लगता है कि आपको इस स्टॉक में invest नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ए एस एम लिस्ट में है, कंपनी का रेवेन्यू, ईबिटा, ई पी एस सारा चीज़ गिर रहा है, और कंपनी के ऊपर कर्ज भी है, प्रमोटर होल्डिंग भी कुछ हिस्सा इस प्लेज में है। तो गाइस मुझे लगता है कि आपको इस स्टॉक में invest नहीं करना चाहिए, अदरवाइज आपकी मर्जी। मैंने analysis कर दिया है।
और गाइज़ अगर आपको किसी और स्टॉक के बारे में analysis चाहिए तो नीचे कमेंट करके बताना। और अगर आपको अपना portfolio review करवाना है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप उस पर भेज देना। गाइज़ अगर आपने अब तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। Thank you.